बहुत सारे लोग हमें ये सवाल करते हैं कि जब हम navran mantra जप करते हैं, क्या सावधानी हमें लेना चाहिए, क्या सावधानी के साथ जप करें। पहली तो बात है कि navran mantra अगर आप उसकी कोई बड़ी अनुष्ठान कर रहे हैं तो गुरु की परामर्श से, गुरु के आदेश से या फिर गुरु के मार्गदर्शन में करें अगर बहुत ज़्यादा आप मंत्र जप कर रहे हैं। और अगर आप नित्य एक माला navran mantra जप कर रहे हैं तो मैं ये कहूँगा कि उसके साथ में शिव पंचाक्षरी मंत्र का एक माला जप करें, क्योंकि जब आप navran mantra करते हैं शरीर में अत्यधिक ऊर्जा जो है वो उत्पन्न होती है। बहुत सारे लोगों ने भी हमें कहा है कि navran mantra जप करते करने के बाद हमें ये समस्या हो रही है, वो समस्या हो रही है। आप कुछ ना करें, अगर आपको navran mantra जप करना ही है तो उसके साथ एक माला शिव पंचाक्षरी मंत्र का जप करें। हमें इस प्रकार का वीडियो बार बार बनाने के लिए हमारी इच्छा इसलिए रहती है कि कुछ नए सब्सक्राइबर होते हैं जो आते हैं और वो पूछते रहते हैं कि navran mantra में हमें अधिक ऊर्जा अनुभूति हो रही है तो हम क्या करेंगे, हमें किस प्रकार से इस चीज़ को करना है। तो उनके लिए एक ही उत्तर है कि हमेशा ही navran mantra जप के समय आप जो है एक माला शिव पंचाक्षरी मंत्र का जप करें, आप देखेंगे आपको बहुत अच्छा अनुभूति होगा। ठीक है ना? जय भोले।